नमस्कार, जोतिष यग्यासा में आपका सौबत है, मैं पंड़त दिनिश्योतर हूँ, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जिन जात को बच्चा है, आठ तारीक, सत्रा तारीक और चप्विश तारीक, यह नि इन तीन तारीकों में होता है, उनका मूलांख आठ होता है, इससे पहले हम आपको बता रहे हैं कि यह जो आठ हंक है, इसका स्वामी शनी देव है, शनी देव को तो सारा पुरा बिश्र ही जाता है, शनी देव बहुत ही ड्याई, बहुत ही न्याए पसंद करते हैं, उनको जरह सा भी अन्याए पसंद नहीं है, अगर आपने अन्याए किया आपने गलत काम किया तो आपको दंड मिलना सभाविक है और दंड देने वाले जो ग्रेय है जो देव है वो शनी देव है कि शनीदेव कि दस और 11 यह दिए राशी चक्र में कि दस नि मकर नि मकर और कुम राशी के भी स्वामी अगर आपकी यह राशिया है मैं 10 और 11 आभी मकर और कुम्ब के भी करना हैर जिंकि राशिया यह मकर और कुम्ब उनके लिए भी शनी दिए उसे करपाब्स आते हैं तो आपको शनी दिए andoOhao को खुश करिए लेकिन यह द्यान रखेंगी शनीदियों बहुती न्याय परें इनको गलत तो बरदाश्ट नहीं है इसलिए आप कभी भी गलत काम मत करिए शनीदियों को पसंद है कि आप लगातार कर्म करते रहे हैं कर्म अगर करेंगे तो आपको उसका फल शनीदियों और शिरूप्षे देंगे आठ मूलांग के लोग अगर इनको जीवन में परिशानी आती है दिकते आती है तो शनीदियों के मंत्र का आप जब करिए तो शनीदियों के मंत्र का एक माला प्रति दिन जब करिए शनीदियों का बैदिक मंत्र है ओम शंग्षन शराय नमः इस मंत्र का जब आप प्रति दिन एक माला करेंगे यकीनन आपके तरक्की में पंक लग जाएंगे शनीदियों क्रपा बर्शाएंगे और जिनका ये मूलांग का आठ है उनके लिए शनीदियों की क्रपा हमेशा बनी है तो दोस्तों आपको यकारिकरम कैसा लगा आप हमें सुझाओ बेजिए मेल करिए अगर आपको ये अच्छा लगा तो आप शेयर करिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए जिससे आप तक जोतिस की पलपल की जानकारी जाती रहे आपको मिलती रहे तो देखते रहे जिसस जिग्याशा धनिवाद